हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, नमस्कार सभी को एक बार फिर से स्वागत है daksh study सेंटर के यूट्यूब चैनल पर। आज अपना टॉपिक है अधिगम। अधिगम की अपन चर्चा करने वाले हैं, आ, तो बने रहिएगा मेरे साथ आधे घंटा, बहुत कुछ आपको बताने वाला, बहुत कुछ इसमें मिलने वाला है और लास्ट में अपन इसमें कुछ क्वेश्चंस भी सोल्व करेंगे। तो ध्यान से एक एक बात को बड़ी महत्वपूर्ण ध्यान से समझिएगा, सुनिएगा और अपने रफ नोटबुक लीजिएगा, उसमें लिख लीजिएगा या टाइम टाइम पे आप स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा। चलिए बिना समय गवाए अपन बात करेंगे अधिगम। अधिगम का मतलब होता है सीखना, यानी क्या है अधिगम, इसकी अपन पहले चर्चा करेंगे। क्या इसकी विशेषताएं हैं, किसे अधिगम अपन कहते हैं, कौन-कौन से मनोवैज्ञानिकों ने क्या-क्या परिभाषा दी है, उन सब की अपन चर्चा इसमें करने वाले हैं। क्लियर? चलिए, अधिगम जो है, पहली बात तो यह कि ये लेटिन भाषा के शब्द लरेन से बना है। एक बात तो ये लेटिन भाषा के शब्द लरेन से बना है और लरेन शब्द से बना है अंग्रेजी भाषा का लर्निंग, और लर्निंग से बना है अपना अधिगम। क्लियर बात? यानी पहला क्वेश्चन लरेन, दूसरा क्वेश्चन लर्निंग, आई बात में दो क्वेश्चन हो गए यहाँ पर, यानी कि अधिगम अंग्रेजी भाषा के, आंग्ल भाषा के लर्निंग से बना और लर्निंग लेटिन भाषा के लरेन से बना। अधिगम अपन जानते हैं सीखना सामान्य अर्थ ही होता है। अब देखो अधिगम क्या है, तो अधिगम की यदि अपन बात करें तो व्यक्ति के व्यवहार में, ध्यान दीजिएगा, व्यक्ति के व्यवहार में कॉमा अभ्यास, प्रशिक्षण और अनुभव के कारण है। देखो तीन महत्वपूर्ण बातें हैं। नंबर एक है अभ्यास, नंबर दो प्रशिक्षण और नंबर तीन अनुभव। इन तीन के कारण से आया स्थायी परिवर्तन, ध्यान दीजिएगा। यानी यदि आपने कोई आज विषय वस्तु पढ़ी, मान लीजिए जैसे आज मनोविज्ञान पढ़ रहे हो आप, आज आपने मनोविज्ञान पढ़ी, एग्जाम दिया और भूल गए, तो ये आपका अधिगम नहीं है। यानी आपके व्यवहार में स्थायी परिवर्तन आना चाहिए। यहीं से क्वेश्चन बनेगा, अधिगम है ऑप्शन ए, क्षणिक व्यवहार में परिवर्तन बी, तात्कालिक व्यवहार में परिवर्तन सी, स्थायी आपके व्यवहार में परिवर्तन। तो आंसर क्या हो जाएगा? स्थायी व्यवहार में परिवर्तन, ध्यान रखिएगा। यानी अधिगम, और अधिगम केवल और केवल इन तीन कारणों से ही होता है, ये भी ध्यान रखिएगा। और तीन कारण कौन कौन से अधिगम की मैं बता रहा हूं आपको, केवल तीन कारण। नंबर एक जो है अभ्यास के द्वारा अधिगम हो सकता है, नंबर दो प्रशिक्षण के द्वारा अधिगम हो सकता है, और नंबर तीन अनुभव के द्वारा अधिगम हो सकता है। इन तीन के अलावा अधिगम का कोई जरिया नहीं है। और इनसे भी अधिगम कैसा होगा? स्थायी परिवर्तन आपके व्यवहार में होगा, तो ये उससे अपन क्या बोलेंगे? अधिगम बोलेंगे। चलिए नेक्स्ट बात की ओर बढ़ते हैं अपन। अधिगम एक प्रक्रिया है। पहली बात तो देखो एक वर्ड आता है कि अधिगम है, ऑप्शन ए क्रिया, बी प्रक्रिया। तो अधिगम क्या है? प्रक्रिया है। देखो बहुत छोटी छोटी बातें बता रहा हूं मैं आपको, ऑप्शन दे दिया जाएगा आपको, एग्जाम में दिया जाएगा। अधिगम है ऑप्शन ए क्रिया, बी प्रतिक्रिया, सी प्रक्रिया, डी इनमें से कोई नहीं। तो बहुत आसान से ऑप्शन बनते हैं ये। भाई आपको अधिगम पूछेगा कि प्रक्रिया है, आपसे पूछेगा भैया ये क्रिया है, आपसे बोलेगा ये प्रतिक्रिया है, तो आंसर क्या है? प्रक्रिया। देखो ये बहुत अलग अलग वर्ड हैं, प्रक्रिया इज़ अ प्रोसेस अपन जानते हैं, क्रिया एक्शन रिएक्शन और प्रतिक्रिया वही चीज़ है, यानी किसी ने एक झापड़ मार आपके रख दिया, तो प्रतिक्रिया क्रिया प्रतिक्रिया में इसमें आपको अंतर समझ में आना चाहिए। तो अधिगम क्या है? एक प्रक्रिया है जिससे व्यक्ति अपने पूर्व अनुभव, देखिए जिससे व्यक्ति अपने पूर्व अनुभव और पूर्व ज्ञान से लाभ उठाते हुए अपने व्यवहार में सकारात्मक व नकारात्मक परिवर्तन करता चला जाता है। यानी आप अधिगम के द्वारा आपसे ये, हाँ देखो हर लाइन में क्वेश्चन है, बहुत महत्वपूर्ण चीजें हैं। यानी व्यवहार में देखो आपसे पूछ लेगा अधिगम होता है ऑप्शन ए सकारात्मक, बी नकारात्मक, सी दोनों, डी दोनों नहीं, तो आदमी सामान्य से हो गया अधिगम यानी सीखना, ये तो सकारात्मक है, तो भैया जरूरी नहीं है सीखना सकारात्मक भी होता है और नकारात्मक होता है। और कुछ नकारात्मक अधिगम ऐसे जो जिंदगी भर रहते हैं, स्थायी हो जाते हैं उनके जीवन में, आदतें बन जाती हैं उनकी, आदतें बन की समझ में आ गए ना। जैसे भी लॉकडाउन के लिए ढीली दी, ढिलाई दी होगी और पता लगा आपको दुकानों, कौन सी दुकानों पर सबसे ज़्यादा भीड़ पड़ी थी, तो ये क्या है, यानी उनके नकारात्मक अधिगम, अधिगम तो हुआ नकारात्मक हुआ, उनके व्यवहार में परिवर्तन हो गए ये चीज़ें। तो क्लियर होगी बात है। यानी अधिगम तीन बातों से होगा, एक तो अभ्यास से होगा, दूसरा प्रशिक्षण से होगा और तीसरा अनुभव से। अधिगम क्या होगा अब आपके व्यवहार में स्थायी परिवर्तन होगा। अधिगम क्या एक प्रक्रिया है, ठीक है ना। और अधिगम सकारात्मक भी हो सकता है और अधिगम नकारात्मक भी हो सकता है। यहाँ तक क्लियर, कोई समस्या नहीं होगी मेरे हिसाब से। यदि कोई भी समस्या हो तो मेरे से पूछ सकते हो, बहुत महत्वपूर्ण है हर बात, ध्यान रखिए। अब देखो अधिगम के दो अर्थ बताए यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा। अधिगम के दो अर्थ क्या बताए, एक अर्थ तो बताया है सामान्य अर्थ, अधिगम का सामान्य अर्थ है सीखना, और अधिगम का व्यापक अर्थ है व्यवहार में परिवर्तन या परिमार्जन। ध्यान रखिएगा दोनों प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं कि अधिगम का सामान्य अर्थ तो क्या है भाई, सीखना, और अधिगम का व्यापक अर्थ क्या है तो व्यवहार में परिवर्तन या परिमार्जन। बात समझ में आई होगी। अब अपन बात करेंगे अधिगम की विशेषताओं की। अधिगम की विशेषताएं एक एक बात करेंगे और यहां से बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं विशेषताओं से, ध्यान रखिएगा। पहला पॉइंट, अधिगम एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है, यानी कि सीखना सार्वभौमिक प्रक्रिया। सार्वभौमिक मतलब यूनिवर्सल, यानी कि दुनिया में जो भी हैं वो सब सीखते हैं, ये नहीं कि आप ही सीख रहे हो, अरे सीख रहे हो तभी तो आप चल पाओगे, वरना नहीं चल पाओगे, ठीक है ना। तो अधिगम क्या एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है। बात समझ में आई आपको? तो पहली विशेषता क्या हो गई, अधिगम क्या है, एक सार्वभौमिक प्रक्रिया। देखो यहाँ क्रिया नहीं है, ध्यान रखना, सार्वभौमिक क्या है, प्रक्रिया है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे बढ़ते अपन आगे। नंबर दो, अधिगम एक मानसिक प्रक्रिया। बिल्कुल मानसिक प्रक्रिया है ये, अरे बिना माइंड के तो हो ही नहीं सकता, है ना। पागल व्यक्ति को सिखाना या सीखना बहुत मुश्किल होता है, यानी कि मानसिक प्रक्रिया है। तीसरा, अधिगम जन्म से मृत्यु पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। अधिगम जन्म से मृत्यु पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। देखो अधिगम और विकास, आप यदि अपन बाल बाल विकास पढ़ते हैं, बाल चाइल्ड डेवलपमेंट पढ़ते हैं, तो वहां पर भी दो चीज आती है, एक तो अभिवृद्धि और एक विकास। तो विकास जन्म से, या मतलब जन्म के पहले से ही, विकास तो जन्म के पहले से शुरू होता है, मृत्यु पर्यंत चलता है। तो यहाँ बात वही है अधिगम में भी, लेकिन अधिगम जो जन्म से पहले नहीं होता, ठीक है ना। यानी जन्म से मृत्यु पर्यंत चलने वाली क्या प्रक्रिया, यानी ये नहीं कि भैया अब तुम 45 साल का हो गया, 60 साल का हो गया, अब तो मैं सीख नहीं सकता, ये व्यक्ति सीख नहीं सकता, ऐसा नहीं है। यानी अधिगम जन्म से लेकर मृत्यु पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया। नेक्स्ट विशेषता देखो, अधिगम पर सर्वाधिक प्रभाव वातावरण का पड़ता है। ध्यान दीजिएगा, वैसे वातावरण और वंश दोनों का ही पड़ता है, ठीक है ना, लेकिन सर्वाधिक प्रभाव यदि अपन तुलना करते हैं कि भाई अधिगम पर सर्वाधिक प्रभाव किसका पड़ेगा, तो वातावरण का पड़ेगा, ध्यान रखिएगा। क्यों वातावरण का आपने सुना ही होगा भाई, यदि भले ही पेरेंट्स बहुत अच्छे हैं, लेकिन यदि बच्चा डाकू बन गया, चोर बन गया, वो हाँ लुटेरा बन गया, तो कुछ नहीं हो सकता भाई, जीन्स तो बहुत अच्छे थे, और यानी किस एनवायरनमेंट में रहा, कैसे लोगों के मध्य रहा, इससे उसका प्रभाव पड़ेगा ही पड़ेगा। तो यानी वातावरण का प्रभाव ज़्यादा पड़ता है, है ना। वंश का प्रभाव क्यों नहीं पड़ता ज़्यादा, कि जैसे मान लो गरीब सा किसान व्यक्ति, लेकिन उसका बच्चा I S I R S बन जाता है, तो यानी कि वातावरण पर प्रभाव, मैं ये नहीं कह रहा हूँ भाई वंश का प्रभाव नहीं पड़ता है, मैं कह रहा हूँ सर्वाधिक प्रभाव, ज़्यादा प्रभाव वातावरण का पड़ता है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखो, समायोजन करना या स्थापित करना अधिगम पर निर्भर करता है, बिल्कुल एडजस्टमेंट, यानी आप में जो अधिगम है किस लेवल का, किस प्रकार का अधिगम है, आप पढ़े लिखे हो, शिक्षित हो, आप में ज्ञान है, तो आप समायोजन आसानी से कर लेते हो। आपने देखा भी होगा शादी विवाह में बहुत आसानी से देखने को मिल जाता है ये, जैसे अपने घर में बुआ बहन बेटी आती है और शादी विवाह होता है, आपने देखा होगा कुछ एक दो ऐसे मेहमान फूफा जी जीजा जी होते हैं जो बिल्कुल भी एडजस्ट नहीं करेंगे, भैया नहीं मेरे को तो ऐसा चाहिए, ऐसा ही गद्दा चाहिए, यहीं सोऊंगा, और मेरे तो कूलर होना ही चाहिए, मैं तो सो ही नहीं सकता, ये वो, तो यानी वो समायोजन नहीं कर पा रहे हो। सकता हो अपने आप एटीट्यूड बता रहे हो, लेकिन उनको ये पता नहीं चल रहा कि भाई यदि तुम समायोजन नहीं कर पा रहे हो, इसका मतलब आप में अधिगम नहीं है, आप ज्ञानी नहीं हो, ये दिखावा एक अलग बात है, ठीक है ना। तो समायोजन स्थापित करना ही अधिगम है, ठीक है ना। अधिगम के द्वारा अपनी समस्या को समाधान करना, बिल्कुल आपकी यदि किसी प्रकार कोई समस्या है और उन समस्याओं का समाधान कितने आसानी से कौन से तरीके से करते हो, इसका मतलब आप में ये एक अधिगम की एक विशेषता है, आप उसमें इस प्रकार का अधिगम है। नेक्स्ट देखिए, अधिगम को प्रक्रिया व परिणाम दोनों माना जाता है, ठीक है ना, ये ध्यान रखिए, ये दोनों ऑप्शन पूछ लिया जाता है। अधिगम क्या भाई प्रक्रिया के परिणाम है, तो अधिगम एक प्रक्रिया भी और परिणाम भी है, दोनों है। अधिगम एक सकारात्मक और नकारात्मक प्रक्रिया, यानी ये सकारात्मक भी होता है और नकारात्मक भी होता है। तो ये कुछ विशेषताओं की अपन बात कर रहे थे, जो अपन देखें कि अधिगम क्या है, अधिगम कौन कौन से कारणों से होता है। मैंने बताया कि अधिगम होने का मुख्य कारण अभ्यास, प्रशिक्षण और अनुभव है, ठीक है ना, यानी अभ्यास से हो सकता है, प्रशिक्षण से हो सकता है, अनुभव से हो सकता है। अधिगम के कारण से स्थायी परिवर्तन आएगा आपके व्यवहार में, सकारात्मक नकारात्मक होता है, सामान्य अर्थ इसका सीखना होता है, और व्यापक अर्थ बात करते व्यवहार में परिवर्तन है, परिमार्जन है। इसके अलावा अपने विशेषताएं देखी बहुत सारी कि भाई सार्वभौमिक है, मानसिक प्रक्रिया है, जन्म से मृत्यु पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, प्रभाव ज्यादा वातावरण का पड़ता है, ठीक है, समायोजन करना है, और प्रक्रिया और परिणाम दोनों है, समस्याओं का समाधान करना, सकारात्मक नकारात्मक दोनों, ये विशेषता होगी। अब बात करते हैं अपन परिभाषाओं की, जिनका डर सामान्यतः विद्यार्थियों को होता है। और मैंने यही कहा है कि आपको परिभाषाओं का डर बिल्कुल नहीं होना चाहिए। यदि आपने इससे पहले वाला वीडियो देखा होगा, मैंने सामान्य परिचय और मनोविज्ञान का उद्भव होता है, उसमें मैंने बताया आपको, जैसे रिपीट कर ले, करो एंड करो की परिभाषा वहाँ पर भी थी। मनोविज्ञान में क्या कहा था, करो एंड करो मैंने कहा था करो की जो है भाई बाहर बोलने की आदत होती है तो लोग कहते भाई कोई ना कोई मेहमान संबंध, तो वह संबंध बताता है, ठीक है ना, क्रो एंड क्रो। तो हर चीज़ में वहाँ मैंने बताया था, वुडवर्थ के लिए मैंने बताया था भाई वहाँ व्यवहार और वातावरण दोनों चीज़ें वह वह दो बार आ रहा था, है ना। स्किनर के लिए मैंने वहाँ बताया था आपको, कहाँ बात करो इससे पहले वाले वीडियो की, स्किनर यानी मैंने कहा था नर को अनुभव होता तो अनुभव वाली बात आई थी वहाँ पर। तो ये परिभाषाएं याद करने का सिंपल से एक ही तरीका है कि जो एक वर्ड आपको उस परिभाषा का पकड़ना है और उस मनोवैज्ञानिक के साथ अटैच करके रखना है। गारंटी लेता हूं पाँच पच्चीस बार आप बोलोगे तो आपको याद हो जाएगा, कभी नहीं भूलने वाले। चलो इनको कैसे याद करेंगे इनकी बात करते हैं अपन। चलिए देखो आपके सामने आ, कुल जो परिभाषा यहाँ पर है छः, और छह परिभाषाएं मैं आपको याद कराऊंगा। देखो बहुत आसानी से याद हो जाएंगी, कोई ज़्यादा समस्या वाली बात नहीं है। पहले सबसे पहले आ गए अपने क्रो एंड क्रो, यही महोदय जो है नहीं मैंने अभी बता रहा था मनोविज्ञान। देखो भैया क्रो एंड क्रो क्या कह रहे हैं कि ज्ञान आदत कौशलों का अर्जन करना ही अधिगम है, है ना। यानी ज्ञान आदत एवं कौशलों, अब इसमें एक वर्ड अपन को ध्यान रखो और वो वर्ड मैं याद ध्यान रखूंगा कौन सा, कौन सा वर्ड ध्यान रखूंगा मैं, आदत, यानी क्रो एंड क्रो, यानी कागले की आदत आपको ध्यान रखना है कि आदत, और अपन जानते हैं हैबिट आपका अधिगम होता है, ठीक है ना। तो यहाँ क्रो एंड क्रो भी आदत की बात कर रहा है और आदत कैसी होती है सब पता आपको। नेक्स्ट देखो वुडवर्थ, वुडवर्थ यानी वुड मैंने कल भी बताया था कि डब्ल्यू ओ ओ डी लिख लो चाहिए आप, और चाहे इसका नाम देख लो आप। वुडवर्थ देखो ये नवीन ज्ञान और नवीन प्रक्रियाओं को अर्जित करने, तो अपने यहाँ नवीन नवीन दो बार आ रहा है और वुडवर्थ में व व ये भी दो बार आते हैं, यानी नवीन नवीन, यानी क्रो एंड क्रो की आदत खराब है और वुडवर्थ कह रहा है कि भाई नवीन ज्ञान और नवीन प्रक्रियाओं को अर्जन करना क्या है, अधिगम है। यानी सबसे पहले क्रो एंड क्रो कह रहा है कि आदत, और वुडवर्थ के लिए वो बात क्या नहीं है, यानी जो कागले की जो आदत है वो वुडवर्थ सीखना चाहते। देखो ध्यान से थोड़ा टाइम लूंगा मैं यहाँ पे, लेकिन परिभाषा याद हो गई तो आपको कॉन्फिडेंस बिल्ट होगा मनोविज्ञान में। सबसे ज्यादा जो डर होता है विद्यार्थी को मनोविज्ञान वो परिभाषाओं का होता है, बाकी सामान्य क्वेश्चन वो कर लेता है। तो मैं परिभाषाओं का डर खत्म करूंगा आपके कि क्रो एंड क्रो, मैंने बताया क्रो एंड क्रो दो नाम, कागला आदत खराब है, वुडवर्थ यानी मान लो का, आ, क्रो और वुडवर्थ दोनों रूममेट हैं, है ना, यानी मान लेते हैं ये दोनों क्या हैं, दोस्त हैं पक्के, ये दोनों साथ रहते हैं। इस क्रो की तो आदत क्या खराब है और इस वुडवर्थ के लिए बात क्या है, नहीं है। अब देखो तीसरा दोस्त मिलकर इनका स्किनर, स्किनर क्या कहता है, अधिगम व्यवहार में उत्तरोत्तर अनुकूलन है। अनुकूलन यानी वही बात आ गई एडजस्टमेंट वाली, ठीक है ना। तो स्किनर कहता है कि भाई देख, क्रो एंड क्रो की आदत है जो है, वुडवर्थ क्या कह रहा है, वुडवर्थ कह रहा है नवीन ज्ञान है, तो भाई ये तेरे लिए नई बात है। तो स्किनर कह रहा है देख तू अब इसमें अनुकूलन कर ले, क्योंकि साथ में तो रहना तुम दोनों को। तो यहाँ पर तीनों चीज़ों को मैं कोरिलेट कर रहा हूँ। वापस मैं आपको बताना चाहूँगा कैसे ध्यान रखेंगे। क्रो एंड क्रो की आदत से याद रखेंगे, वुडवर्थ के लिए नई बात या नवीन, स्किनर बता रहा अनुकूलन की एडजस्टमेंट करो, अनुकूलन करो। नंबर चार पे आता है गिलफोर्ड। गिलफोर्ड क्या कह रहा है कि व्यवहार के कारण व्यवहार में आया परिवर्तन अधिगम है। यानी सिंपल सी बात बताऊं, मान लो सोचना क्रो एंड क्रो की आदत थी सिगरेट पीने की, ठीक है ना, जो मैं क्लास में बता दूं वही आपको बता रहा हूँ भाई, एग्जाम्पल मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ आपको, ठीक है ना। ये सिगरेट वुडवर्थ के लिए बात क्या थी, नहीं थी। देखो थोड़ा टाइम लगेगा, ध्यान से सुनिएगा। वुडवर्थ के लिए बात क्या थी, नहीं थी। स्किनर ने कहा कि भाई तुम साथ रहते हो, थोड़ा सा अब सीखना पड़ेगा, यानी अनुकूलन कर ले तू भी। और उसके व्यवहार में परिवर्तन आ गया तो गिलफोर्ड ने क्या कहा कि भैया व्यवहार के कारण व्यवहार में परिवर्तन तो आना था। चारों कैसे याद हुए, देखो वापस बोल रहा हूं मैं, क्रो की आदत, बात समझ में आई आपको, वुडवर्थ के लिए नई बात ये नवीन, ठीक है ना। उसके बाद में स्किनर ने क्या कहा, अनुकूलन, अनुकूलन कर ले भाई सिगरेट पीने का। और गिलफोर्ड ने कहा कि भैया इसके व्यवहार के कारण इसके व्यवहार में क्या आ गया, परिवर्तन आ गया। अब मिला पांचवा दोस्त उनको गेट्स, उन्होंने कहा कि प्रशिक्षण और अनुभव के कारण व्यवहार में आया परिवर्तन। तो गेट्स तो आप जानते ही हो, ठीक है ना, गेट्स, अरे भैया गेट्स नहीं सुना कभी, प्रशिक्षण और अनुभव के कारण व्यवहार में आया परिवर्तन। उसने कहा कि भाई जो ऐसा थोड़ी इसके, अ, वुडवर्थ के व्यवहार में परिवर्तन आ गया, यानी ये भी अब सिगरेट पीने सीख गए, क्योंकि भैया इसने कहा कि प्रशिक्षण और अनुभव के कारण से इसके व्यवहार में परिवर्तन आया है। नंबर पांच आइजेक की बात करते हैं नेक्स्ट। आइजेक कि अधिगम स्थायी परिवर्तन के अंतर्गत सीखने की प्रक्रिया है। अब आइजेक ने कहा कि भैया ये बात तो स्थायी हो गई। छह नाम छह वर्ड, वापस से बता रहा हूं मैं आपको। सबसे पहले क्रो एंड क्रो यानी कागले की आदत खराब, इस आदत, ये आदत वुडवर्थ के लिए नहीं थी। स्किनर ने कहा अनुकूलन करो, गिलफोर्ड ने कहा कि अब अनुकूलन कर लिया तो व्यवहार में परिवर्तन हो गया गया। गेट्स ने कहा भैया प्रशिक्षण तो हमें भी सिखाओ, और आइजेक के व्यवहार में क्या आया, स्थायी परिवर्तन। वापस से देखिए, देखो याद करना पड़ेगा इनको, और कोई तरीका नहीं होता है, इसलिए मैं फर्स्ट लेके आया हूँ कि इनको थोड़ा सा टाइम दोगे आप, टाइम तो देना पड़ेगा। देखो टाइम दोगे तो ही आप अच्छा अध्ययन कर सकते हो, ये भी मान के चलिए, ठीक है ना। टाइम नहीं दोगे तो अच्छा अध्ययन नहीं कर पाओगे, सिंपल सी बात है भाई। तो क्रो एंड क्रो की आदत खराब थी, वुडवर्थ के लिए बात नहीं थी, स्किनर ने कहा, स्किनर ने क्या कहा कि उत्तरोत्तर अनुकूलन है भैया, एडजस्टमेंट देखिए। गिलफोर्ड ने कहा कि व्यवहार में कारण व्यवहार में परिवर्तन हो गया, और गेट्स ने कहा प्रशिक्षण दो भैया अब, है ना, आईजेक के लिए स्थायी परिवर्तन हो गया। तो ये छह परिभाषाएं। अब बात करते हैं अधिगम की विशेषताओं की। वैसे कुछ विशेषताएं पहले भी आ गई थी और कुछ विशेषताओं की अपन यहाँ पर बात चर्चा करेंगे। तो अधिगम की पहली विशेषता देखिए आप, अधिगम व्यवहार में परिवर्तन जो केवल तीन कारणों से आता है। क्लियर लिखा हुआ है कि अधिगम व्यवहार में परिवर्तन है जो केवल तीन कारणों से आता है। पहला कारण अभ्यास, दूसरा कारण प्रशिक्षण और तीसरा कारण अनुभव। बात समझ में आएगी आपको? यानी अधिगम व्यवहार में परिवर्तन है जो केवल तीन ही कारणों से आता है। यही क्वेश्चन बन जाएगा कि अधिगम निम्न में से किसके कारण से होता है? ऑप्शन ए अभ्यास, बी प्रशिक्षण, सी अनुभव और डी ठोकर खा के गिरना। वैसे अनुभव को ठोकर खा गिरना, डी इनमें से कोई नहीं मान लो। तो अपने ध्यान रखना है, या ऑप्शन आएगा ऑल, तो आंसर क्या जाएगा अपने यहाँ पर ऑल, क्योंकि अभ्यास के कारण से, प्रशिक्षण के कारण से और अनुभव के कारण से क्या होता है, अधिगम होता है। इनमें से स्थायी परिवर्तन, हाँ अब ध्यान रखना, इनसे भी यदि स्थायी परिवर्तन होगा, परिवर्तन स्थायी होगा तो ही, ध्यान रखिएगा स्थायी परिवर्तन की बात कर रहा है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े अपन आगे, सॉरी नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं कि परिपक्वता, बीमारी, थकान, संवेगात्मक विकास, मादक पदार्थों के सेवन, मूल प्रवृत्ति आदि के कारण आया परिवर्तन अधिगम नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्टार पहले से भी लगाया और लगा लीजिएगा और ध्यान रखिएगा। अरे भाई परिपक्वता, मान लो आपके परिपक्वता के कारण से कोई आपके व्यवहार में परिवर्तन आया है, वो अधिगम नहीं है, क्यों अधिगम केवल तीन, यहां से क्वेश्चन बनेगा, बहुत महत्वपूर्ण, स्क्रीनशॉट लीजिएगा, क्लियर याद रखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। यहां से आपसे क्वेश्चन आ जाएगा कि निम्न में से अधिगम नहीं होता, ऑप्शन ए अभ्यास, बी परिपक्वता के कारण से, सी प्रशिक्षण, डी अनुभव। इसमें सबसे महत्वपूर्ण ये परिपक्वता ही है, क्योंकि परिपक्वता के कारण से भाई व्यवहार में बदलाव तो आता है लेकिन वो अधिगम नहीं है, ध्यान रखिएगा। कोई बीमारी है, जैसे मान लो किसी कोई बीमारी लग गई, उस बीमारी के कारण से उसको कुछ समझ में आया, जैसे मान लो अभी समझ में आ ही रहा होगा वो कोरोना, तो कोरोना बीमारी एक्चुअली क्या है, अरे भाई इन्फेक्शियस डिजीज है, यानी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलने वाली बीमारी है। यदि दुनिया पहले से ही मास्क लगा के सैनिटाइजर का उपयोग करती तो केवल ऐसा नहीं कोरोना ही, मैं कहता हूँ भारत की पिछहत्तर प्रतिशत बीमारियाँ या भारत के पिछहत्तर प्रतिशत लोग बीमार नहीं पड़ेंगे। और मैं कहता हूँ आगे भी अपने देश में ये मैं कहता हूँ एक कानून बना देना चाहिए कि जहाँ पर भी पब्लिक है, जहाँ पर भी लोग एकत्रित हो रहे हैं, तो उनको मास्क या मुंह पे किसी प्रकार का कपड़ा अनिवार्य कर दें, बहुत सारी बीमारियां समाप्त हो जाएंगी। अभी ये देखने को मिल रहा है हॉस्पिटल्स में पेशेंट दस परसेंट भी नहीं रहे, तो भाई अचानक से बीमारी कहाँ गायब हो गई, कोरोना के कारण से अचानक दूसरी बीमारी कहाँ भाग गई, तो कारण यही है घर पे रहने लग गए, पॉल्यूशन कम हो गया, एक दूसरे मिल नहीं रहे, इसलिए बीमारियां फैल नहीं रही। चलो आगे बात करते हैं, तो इन बीमारी के कारण से भी अधिगम नहीं होगा। थक गए आप मान लो, है ना, थकान के कारण से चिड़चिड़े हो गए तो वो कोई आप में अधिगम नहीं है। संवेगात्मक विकास के कारण से अधिगम नहीं होगा। मादक पदार्थों का सेवन करते हैं लोग बाग, और मादक पदार्थों का सेवन करने के बाद में आपने देखा होगा कि हालुसिनेशन की स्थिति पैदा हो जाती है उनके अंदर और वो अपने आप को बहुत बलिष्ठ मानने लग जाते हैं, तो वो उनमें कोई अधिगम नहीं कर लिया उन्होंने, है ना। मूल प्रवृत्ति होती है कुछ लोगों को लड़ने झगड़ने की, तो वो भी जो है मूल प्रवृत्ति के कारण से भी क्या है भाई, अधिगम नहीं होगा। तो क्लियर ध्यान रखिएगा, अधिगम की अपन बात करें तो ध्यान रखो कि अधिगम कौन कौन सी विषय वस्तु से नहीं होगा, यानी परिपक्वता के कारण से, बीमारी, थकान, संवेगात्मक विकास, मादक पदार्थों के सेवन और मूल प्रवृत्ति, इनके कारण से यदि कोई परिवर्तन आ रहा तो अधिगम नहीं होगा। वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट, अधिगम एक स्वाभाविक प्रक्रिया नहीं है। वेरी गुड, यहां से भी क्वेश्चन बनेगा, अधिगम है स्वाभाविक प्रक्रिया नहीं, स्वाभाविक प्रक्रिया नहीं है, अधिगम करना पड़ता है अनुभव के लिए, आपको कहीं ना कहीं कुछ ना कोई काम करना पड़ेगा, प्रशिक्षण लेना पड़ेगा, अभ्यास करना पड़ेगा। देखो तीन ही तो बातें हैं, अरे ऐसे थोड़ी कि स्वतः ही हो जाएगा, अभ्यास नहीं हो सकता ना, प्रशिक्षण स्वतः हो सकता नहीं, अनुभव घर बैठे के अंदर रजाई ओढ़ के आप सो जाओगे तो कोई अनुभव होने वाला किसी प्रकार का कि भाई मनोविज्ञान क्या है, नहीं होने वाला ना। तो अधिगम एक स्वाभाविक प्रक्रिया नहीं है, वेरी इंपॉर्टेंट। ये तो मैं कह रहा हूँ ऊपर वाले पॉइंट से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अधिगम एक स्वाभाविक, देखो सार्वभौमिक प्रक्रिया अलग चीज़ है और स्वाभाविक प्रक्रिया अलग चीज़ है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है स्वभाव मूल प्रवृत्ति, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट लिखो अधिगम, नेक्स्ट पॉइंट मतलब देखिए आप, अधिगम में कई प्रकार की विधियां शामिल हो सकती हैं, ठीक है। अधिगम में अध्यापक मित्र मंडली, भाई अधिगम कैसे भी हो सकता है, इसका मतलब ये अधिगम में अध्यापक मित्र मंडली परिवार आदि का महत्वपूर्ण स्थान होता है, कि वो अध्यापक से सीखता है, मित्र मंडली से भी सीखता है और परिवार से भी सीखता है। नेक्स्ट अपन बात करें, नेक्स्ट पॉइंट देखिए कि अधिगम सदैव नवीन नहीं होता। ध्यान, बहुत इंपॉर्टेंट बात ये भी देखो, अधिगम सदैव नवीन नहीं होता है। बहुत ये रिपीटर्स विद्यार्थियों के लिए मैं बहुत बार बोलता हूँ, क्लास में बोलता हूँ, यहाँ भी मैं आपको बता रहा हूँ कि आप मान लो रिपीट कर रहे हो क्लास, पहले भी आपने REET की दी हो, आधे एक नंबर से रह गए हो और आप सोचते हो कि नहीं यार वही चीज़ है, मैं क्या करूँ क्या नहीं करूँ, क्लास में जाने से या पढ़ने से कुछ फर्क तो होने वाला नहीं, तो ऐसा करता हूँ एग्जाम के टाइम पे पढ़ लूँगा। ऐसा नहीं, गलती कर रहे हो आप। अधिगम सदैव नवीन नहीं होता, बात सही है, फिर भी अधिगम होता है। आगे वाला लाइन देखिए, अधिगम सदैव नवीन नहीं होता, फिर भी अधिगम होता है। अरे आप भाई मान लो कार चलाना जानते हो और डेली आप कार से जा रहे हो आ रहे हो, ठीक है ना, वही एक रास्ता आपका, लेकिन कार चलाना जान रहे हो तो आता आपको अधिगम, लेकिन फिर भी कार चलाने के दौरान कोई इंसिडेंट होता है, कोई घटना होती है, ठीक है ना, वो आपके लिए कुछ ना कुछ सिखाने वाली है, और नहीं भी सीखे तो आप में परफेक्शन आ रहा है। कार चलाने के आप परफेक्ट ड्राइवर बन रहे हो। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ, एक साल पढ़ाया, दो साल पढ़ाया, तीन साल पढ़ाया, पाँच साल, आठ साल पढ़ाया, ठीक है ना, तो वो जो चीज़ पढ़ा रहा हूँ, मान लो मैं नया तो नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन अब ऐसा टाइम आ गया कि मैं बिना कुछ हेल्प के मैं पढ़ा सकता हूँ, तो वही बात हो गई यानी परफेक्शन। तो वो भी आप में अधिगम नया तो नहीं हो रहा, चैप्टर वही पढ़ा रहा हूँ लेकिन परफेक्शन। चलो एक क्वेश्चन लिखा मैंने यहाँ पर अच्छा सा, देखिए क्वेश्चन नंबर वन एक है कथन, व्यवहार में भाषा स्थायी परिवर्तन है। ये कह रहा है कि व्यवहार में भाषा स्थायी परिवर्तन है, आ, सही भी है, यानी जो मदर टंग आपकी बहुत मुश्किल से आप छोड़ पाते हो, तो भाषा एक स्थायी परिवर्तन, ठीक है। कारण, ये तो कथन है, परिपक्वता के कारण व्यवहार में परिवर्तन आता है। बात तो ये भी सही है कि परिपक्वता के कारण व्यवहार में परिवर्तन आता है, लेकिन वो अधिगम नहीं होता। अभी अपन ने बात ये बोली, लेकिन बातें दोनों सही हैं। देखो परिपक्वता के कारण व्यवहार में परिवर्तन भी आता है और भाषा स्थायी परिवर्तन भी है। अब इसका आंसर आपको बताना है। देखो ऑप्शन ए, कथन कारण दोनों सही, व्याख्या नहीं करता, यानी कथन और कारण दोनों सही तो लग रहे हैं मेरे को। बी, कथन सही कारण गलत गलत, कथन गलत नहीं, कथन सही कारण गलत नहीं। देखो यानी ए इज राइट आंसर कि कथन और कारण दोनों सही है, लेकिन व्याख्या नहीं करता। व्याख्या किसकी नहीं करता? इस ये कारण जो है ना, इस कथन की व्याख्या नहीं करता। ऐसे क्वेश्चन एक बार अपन लेके आएंगे बहुत सारे, उस पर अपन चर्चा करेंगे कैसे क्वेश्चन सोल्व होते हैं। तो ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, वापस नहीं समझा बताइए, बता रहा हूं मैं एक बार ध्यान से समझिएगा कि व्यवहार में भाषा स्थायी परिवर्तन, व्यवहार में भाषा स्थायी परिवर्तन के कारण से अधिगम होता है ना, यानी वो एक प्रकार का अधिगम है। ये पूछ रहा परिपक्वता के कारण व्यवहार में परिवर्तन आता है, तो वो भी आता है, लेकिन मैंने अभी बताया था ऊपर कि परिपक्वता के कारण से व्यवहार में परिवर्तन आ सकता है, लेकिन वो अधिगम नहीं है। बात तो सही है, लेकिन इस कथन की व्याख्या नहीं कर रहा, इसलिए है। आ, तो आपको समझ में आ रही होगी जो मैं बातें बता रहा हूं भाई। आ, तो अब देखिए आगे, इससे आगे अपन बढ़ें उससे पहले जरूरी है कि ये वाला जो टॉपिक एक बार आप क्लियर कर लें। आज के टॉपिक में अपने क्या क्या हो गई है, अधिगम क्या है, अधिगम की विशेषताएं, अधिगम की परिभाषाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी प्रकार से आपको और वीडियो मिलते रहेंगे। इसके आगे का वीडियो देखने के लिए आप इसको सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको ये वीडियो इससे आगे वाला भी मिल सके। बहुत बहुत धन्यवाद।